देखो cross elasticity of demand, price elasticity of demand जैसे ही है, उसमें प्राइस वर्ड यूज करते थे क्योंकि प्राइस के रेफरेंस में डिमांड चेंज होती थी। याद रखना, जब प्राइस के रेफरेंस में डिमांड चेंज होती थी वो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड था। अब किसके रेफरेंस में आ रही है? क्रॉस इलास्टिसिटी, मतलब दो डिमांड है, मतलब दो गुड्स हैं, उनकी डिमांड की वजह से, या वो जो दो गुड्स हैं उनमें जो प्राइस चेंजेस आ रहे हैं उसकी वजह से जो दूसरे गुड्स की डिमांड में चेंजेस आते हैं, तब उसके लिए वर्ड यूज होता है cross elasticity of demand. Meaning देखो, there is a mutual relationship between change in price and quantity demanded of two related goods. Change in price of one good cause change in demand for the related good. एक की प्राइस में चेंज की वजह से दूसरे की डिमांड में, दूसरे गुड्स की डिमांड में चेंजेस आना, उसको बोलते हैं cross elasticity of demand.
Ma'am वो जो सब्स्टिट्यूट वाला पढ़।
अब देखो इसका एग्जाम्पल्स उससे ले लो, जैसे टी, अगर चाय की प्राइस बढ़ जाती है तो, या अगर टी का प्राइस कम हो जाता है या टी का प्राइस इंक्रीज आ जाता है तो सडन चेंज हो जाता है कॉफी की डिमांड पे। सेम अगर प्राइस ऑफ कार्स अगर वो चेंज हो जाती है तो जो पेट्रोल की डिमांड है उस पर फर्क पड़ता है। तो ऐसी जो डिमांड्स होती हैं, एक का इफेक्ट दूसरे की डिमांड पे इफेक्ट पड़ता है। एक की प्राइस के ऊपर नीचे होने से दूसरे प्रोडक्ट की डिमांड पे कुछ असर पड़ता है, तो उसको बोलते हैं cross elasticity of demand. Formula देख लो, वहाँ पे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को ई डी से शो किया था, ये क्रॉस इलास्टिसिटी को ई से, सेम फॉर्मूला है। Percentage change in quantity demand of good X upon percentage change in price of good Y. दो गुड्स हैं, उनकी प्राइस पे इफेक्ट होने की वजह से एक की दूसरे की डिमांड पे फर्क पड़ता है। अब देखो इसमें क्या लिखा है, डिग्रीज। जैसे उसमें क्या होता था, प्राइस इलास्टिसिटी डिमांड में फाइव टाइप्स का बताया था। अब इसमें देखो डिग्रीज में क्रॉस इलास्टिसिटी में कितना है, देखो positive when goods are substitutes है तो जो परसेंटेज राइज होगा will lead to percentage increase in demand for other good. In other words, cross elasticity of demand is positive in case of substitutes. Quantity देखो, डायग्राम देखो टी का और कॉफी का।
ये देखो, ये जो पी वाला वर्ड लिखा है, पी यानी प्राइस है। कॉफी का प्राइस पहले इतना था, सोचो जीरो पे था, जीरो से पी तक जा रहा है प्राइस, है ना, ये यहाँ से। तो जो टी की जो डिमांड थी, ये देखो, एक का प्राइस और दूसरे का डिमांड, तो क्यों इतनी मांगी जाती थी ये टी, मतलब चाय इतनी खरीदी जाती थी। लेकिन जैसे ही प्राइस ओ से लेकर ये यहाँ पे चले गया पी वन कॉफी, कॉफी का प्राइस सडनली देखो इतना बढ़ गया, तो टी की डिमांड यहाँ से लेकर यहाँ पहुँच गई, तो ये हो गया पॉजिटिव। देखो, in other words elasticity of demand is positive in case of substitutes. आया समझ में? एक का प्राइस और दूसरे का डिमांड। क्लियर है?
Yes ma'am.
Next देखो, नेगेटिव कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। पॉजिटिव याद रखना, अगर पॉजिटिव है तो सब्सटीट्यूट्स के केस में, नेगेटिव है कॉम्प्लीमेंट्री के उसमें। जो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होते हैं, अगर एक लिया है तो दूसरा लेना ही पड़ता है, जॉइंटली डिमांडेड गुड्स। अगर कोई बटर ले रहा है तो सीधा मुँह पे डालेगा तो नहीं बटर, या तो वेजिटेबल्स में डालेगा या सब्जियों में डालेगा या फिर ब्रेड पे डालेगा। मतलब अगर बटर लिया जा रहा है तो उसका कुछ यहाँ पिज्जा वगैरह में डालेगा, तो दूसरे की डिमांड भी रहती है। तो ऐसे गुड्स होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, जॉइंट डिमांड होती है। तो percentage rise in price of one, ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, एक में प्राइस राइज होने की वजह से दूसरे का डिमांड कम होता है, उसमें डिमांड बढ़ रहा था, इसमें डिमांड कम होगा, तो कॉम्प्लीमेंट्री में नेगेटिव डिमांड आएगी। नेक्स्ट देखो इसमें डायग्राम, ये प्राइस ऑफ ब्रेड देखो, अगर ब्रेड की प्राइस इतनी थी, ये ओ से लेकर पी तक देखो, तो बटर की डिमांड यहाँ तक थी, यहाँ तक, ये ये ज्यादा ले रहे थे। लेकिन जैसे ही ब्रेड का प्राइस बढ़ गया तो बटर का प्राइस देखो, ये जो डिमांड है बटर का वो इतना हो गया यहाँ पे कम, पहले इतना था, अब यहाँ से ये सिकुड़ के इतना हो गया कम, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में ये हो गई नेगेटिव। क्लियर है?
किसी को डाउट?
No ma'am.
अब देखो आगे। अच्छा, सिर्फ एक ही क्यों रिस्पॉन्ड कर रहा है यस मैम नो मैम, बाकी सब कहाँ है क्लास में आज? ये देखो, एक क्रॉस इलास्टिसिटी हो गया। अब पढ़ेंगे इनकम इलास्टिसिटी। इनकम इलास्टिसिटी देखो, चेंज होती है डिमांड में, लेकिन किसकी वजह से? इनकम की वजह से। जो इनकम है कंज्यूमर की, अगर वो कम है तो डिमांड दूसरी चीजों की होगी, लेकिन अगर उसकी इनकम पे सडन राइज हो रहा है तो डिमांड में भी डेफिनेटली कुछ चेंज होगा। तो ऐसी जो डिमांड्स लोगों की इनकम को, सॉरी, लोगों की इनकम बढ़ने या घटने की वजह से डिमांड पे कुछ असर आता है, या सडनली किसी चीज की डिमांड बढ़ती है, तो उसको बोलते हैं income elasticity of demand. Meaning देखो, price of given commodity, price of goods, taste of consumer, ये सब कांस्टेंट रहते हैं। इन सब पे चेंजेस के साथ है, जैसे अगर हमको बताए कि अगर हमारी मंथली इनकम फिफ्टीन थाउजेंड है तो हम सब बजट में करते हैं चीजों को, हम ज्यादा एक्सपेंसिव चीजों पे नहीं जाते हैं, हम पहले एसेंशियल्स को फुलफिल करने में लगते हैं, उसके बाद देखा जाता है। लेकिन सडनली अगर आपकी इनकम फिफ्टीन से फिफ्टी हो जाए तब क्या करेंगे? एसेंशियल्स तो हो ही जाएगा, अब आप लग्जरियस चीजों के ऊपर जाएँगे या फिर अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग रेज करने के ऊपर जाएँगे। तो इनकम की वजह से अब आप जब, जब आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज होगा तो आपकी दूसरों चीजों की डिमांड बढ़ेगी और वो धीरे-धीरे आपकी नेसेसिटी बन जाएगी। तो proportionate change in quantity demanded upon proportionate change in income, ये होता है इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। जब इनकम की वजह से किसी चीज की डिमांड बढ़ती या घटती है तो उसको बोला जाता है इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। यहाँ तक क्लियर है?
Yes ma'am.
फिर से एक ही आवाज। कौन है यस मैडम वाला? ये हनी है ना?
Yes ma'am.
हाँ, अभी एक बार भी यस मैडम नहीं बोलना। <laughs> देखती हूँ दूसरे हैं कि नहीं क्लास में एक्टिव। देखो, जो डिग्रीज होंगी ना, इसमें इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की जो डिग्री होगी तीन टाइप की होगी, या तो जीरो इनकम होगी किसी की, या इनकम बढ़ रही है तो पॉजिटिव इनकम, और इनकम घट रही है तो नेगेटिव इनकम। बस देखो, अगर इनकम पॉजिटिव है तो पहले देखो इसकी इनकम इतनी थी तो डिमांड भी इतनी करते थे, अब इनकम बढ़ गई तो सडनली डिमांड भी बढ़ गई, तो ये हो गई पॉजिटिव इनकम इलास्टिसिटी। नेक्स्ट देखो, देखो पॉजिटिव इनकम भी ना थ्री टाइप्स की होती हैं। एक यूनिटी होगी, मतलब इक्विवेलेंट टू वन, ये वाला देखो, एक होगी लेस देन यूनिटी, ये देखो ये वाला, और एक होगा मोर देन वन पॉजिटिव में भी। नेक्स्ट देखो नेगेटिव, नेगेटिव में देखो प्राइस इनकम इतनी है तो डिमांड इतनी थी। देखो इनकम टेन तक थी जीरो से तो डिमांड चार थी, लेकिन जैसे ही इनकम बढ़ी ना तो डिमांड कम हो गई। तब क्या होता है, अपना ध्यान दूसरी चीजों की तरफ जाता है, तब अपन एसेंशियल से हटके लग्जरीज में आते हैं, तो उन गुड्स की डिमांड कम हो जाती है। नेक्स्ट देखो जीरो इनकम, मतलब इनकम फ्लक्चुएट ही नहीं हो रही है। देखो जीरो है तो भी डिमांड इतनी है, टेन है तो भी इतनी है, ट्वेंटी है तो भी इतना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, methods to measure price elasticity of demand. Price elasticity किया था ना स्टार्टिंग में,
Yes ma'am.
ये उसी के मेथड्स हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछेगा मेथड्स तो लिखना आप लोग। चार मेथड्स हैं वैसे तो, एक है देखो टोटल एक्सपेंडिचर, फिर प्रोपोर्शनेट, पॉइंट और आर्क। ये रेवेन्यू आपके सिलेबस में नहीं है, ये वाला आपको चार करने हैं ये। आगे देखो मार्शल ने दी थी टोटल एक्सपेंडिचर मेथड की, अ, डेफिनेशन। आप लोगों को मैंने जब देखो एक रि-, पुराना कुछ रि-, दिखा रही हूँ, आप समझेंगे।
ये देखो, ये तीन सिचुएशन कराई थी ना, यूनिटरी इलास्टिक, रिलेटिवली इलास्टिक और एक ये रिलेटिवली इनइलास्टिक। याद आ रहा है? Less than one, more than one, equivalent to one, याद है ये तीनों?
Yes ma'am.
ये तीनों मिलके ही टोटल एक्सपेंडिचर मेथड बनता है। मोर देन, लेस देन और, अ, यूनिटरी, मतलब इक्विवेलेंट टू वन। आ रहा है समझ में? मार्केट में कभी भी ये वाली सिचुएशन नहीं होती है परफेक्टली इनइलास्टिक या परफेक्टली इलास्टिक, ठीक है। परफेक्ट वाली जो दो सिचुएशंस हैं ये अगर नहीं देखते हैं तो बचती कितनी है, एक तो इक्विवेलेंट टू वन, एक लेस देन वन और एक मोर देन वन। तो ये जो तीन है ये तीनों मिलके बनती हैं, आपके एग्जाम में लिखना है ऐसे ही, क्या टोटल एक्सपेंडिचर मेथड में। ये मेथड किसने इन्वॉल्व किया था? Professor Marshall have evolve this method. आगे देखो, according to this elasticity of demand can be measured by considering the change in price and a subsequent change in total quantity of goods purchased and total amount of money spent on it. ये कहते हैं जैसे जितना प्राइस पे चेंज हो रहा है तो क्या डिमांड में उतना ही चेंज आ रहा है कि नहीं, यही किया था अपन ने उसमें। ये देखो, देखो एकदम सिंपल में शॉर्टकट में चार्ट बना हुआ है। कमोडिटी टू थी, दो रुपए चार किलो आता था। अगर जैसे ही उसका डिमांड क्या हो गया चार, तो कितनी हो गई, टू हो गई क्वांटिटी। एक्सपेंडिचर देखो कितना ही लग रहा है, आठ। टोटल एक्सपेंडिचर मेथड है तो टू इंटू फोर एट हो जाएगा, फोर इंटू टू एट। तो सेम टोटल एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर को डिवाइड करो एट बाय एट, कितना आएगा, वन आएगा। देखो अगर एट अपॉन एट करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन आएगा। और मैंने वन को बताया था कि आप यूनिटरी से मेजर करेंगे, यूनिटरी आया समझ में। नेक्स्ट देखो, अगर किसी गुड्स का अगर किसी गुड्स का प्राइस टू है तो क्वांटिटी कितनी डिमांड की जा रही है? चार। लेकिन अगर उसका प्राइस चार हो गया है तो लोग अब एक खरीद रहे हैं। वॉइस आ रहा है मेरा?
Yes ma'am.
देखो, अगर किसी चीज का प्राइस टू था तो क्वांटिटी कितनी ली जा रही थी? चार। तो टू इंटू फोर करो एट। लेकिन अब प्राइस देखो बढ़ गई तो डिमांड भी देखो कम हो गई बहुत, तो फोर इंटू वन फोर। तो अगर इसको डिवाइड करोगे एट बाय फोर तो फोर वन जा और फोर टू जा, तो कितना आया? लेस एक्सपेंडिचर हुआ ऊपर, फिर मोर एक्सपेंडिचर वाली कंडीशन हो जाती है। तो फोर को अगर डिवाइड करूँगी एट से तो कितना आएगा? टू आएगा। तो ग्रेटर देन यूनिटी, यूनिटी क्या होता है? वन, तो उसे ज्यादा आया टू, तो more than unitary elastic. Same इधर देखो, प्राइस टू है तो डिमांड थ्री है, प्राइस फोर हुआ तो डिमांड कितनी हो गई? कम हो गई। तो देखो two into three six, four into two eight, अगर सिक्स डिवाइड बाय एट करते हैं तो वन से भी कम आएगा, तो इसलिए लेस देन यूनिट। आया समझ में? बताओ, किसी को डाउट है?
No ma'am.
इसको नोट करो जल्दी से सब, दो मिनट का टाइम दे रही हूँ मैं सबको, जल्दी से नोट करेंगे। मेरे को अब स्क्रीनशॉट्स वगैरह नहीं चाहिए किसी के भी, आप लोग इसको नोट करो और आप मुझे सब इसको पर्सनली सेंड करेंगे, मैं देखूँगी आप कितने कितना क्या क्या नोट किया है। जल्दी ये डायग्राम नोट करो। नेक्स्ट स्लाइड पे आऊँ, किया आप लोगों ने?
नेक्स्ट करूँ?
Yes ma'am.
बाकी सबका हो गया है?
Yes ma'am.
ये देखो टेबल क्या कहता है, जो अभी हमने टेबल पढ़ा। यूनिटरी इलास्टिक डिमांड पे टोटल एक्सपेंडिचर देखो वही था, गुड्स का प्राइस दो था तो टोटल एक्सपेंडिचर हो गया था एट। जैसे ही प्राइस बढ़ा फोर पे तो ये कितना हो गया एक। Total expenditure remains the same, inwards the change in price has no effect. फिर ग्रेटर देन जो मैंने आपको बताया ना डिवाइड वगैरह करके सेम उसी को इसने थ्योरी पॉइंट में लिख दिया, greater than unitary, less than unitary. बस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आप मत बनाना एग्जाम में, आप सिर्फ जो चार्ट मैंने बताया है अभी वो और उसको एक्सप्लेन करेंगे बस, ये ग्राफिकल आपके काम का नहीं है। नेक्स्ट देखो प्रपोर्शनेट मेथड और percentage method. Proportionate change in quantity demand upon proportionate change in of good X, simple. ये क्रॉस इलास्टिसिटी जैसे लग रहा है, proportionate change in demand for good X upon proportionate change in price of good X. देखो अभी क्रॉस इलास्टिसिटी किया था, किया था कि नहीं?
Yes ma'am.
Same वही है, क्रॉस इलास्टिसिटी को ही प्रोपोर्शनेट और परसेंटेज मेथड में डाल दिया है। नेक्स्ट देखो, इसी को दो तीन मेथड्स के नाम से जाना जाता है, लिख लो। एक इसको बोलते हैं परसेंटेज मेथड, फ्लक्स मेथड और ratio method. Flux, F L U X, flux method, ratio method और एरिथमेटिक मेथड। किसी का छूटा तो पूछ लो। पॉइंट मेथड देखो, ये भी प्रोफेसर मार्शल ने बताया है। इसमें कुछ नहीं करते हैं, बस जो डायग्राम बनते हैं उसमें हम पॉइंट्स में मेजर करते हैं कि कहाँ पे परफेक्टली इलास्टिक आ रही है डिमांड, कहाँ पे इनइलास्टिक, कहाँ पे मोर देन, कहाँ पे लेस देन, बस और कुछ नहीं। देखो ये देखो, इस डायग्राम को ना थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है, पर थोड़ा ध्यान से देखोगे तो समझ में आएगा। यहाँ पे देखो, ये देखो, ये ना डिमांड कर्व है, एम और एन से लेकर ये डिमांड आ रही है। इसमें डिवाइड किया जाता है लोअर सेगमेंट को अपर सेगमेंट से। जैसे सपोज ये बी एन, ये लोअर हो गया बी एन, है ना, और अपर सेगमेंट क्या हो गया इसका, देखो बी से लेकर एम तक ये हो गया अपर सेगमेंट, ये देखो। फिर वही अगर पी एन लिखेगा लोअर, ये पोर्शन हो गया अपर, तो पॉइंट के उधर अपर, पॉइंट के नीचे लोअर। तो अगर पी से एन तक लेते हैं लोअर, तो अपर क्या हो जाएगा, पी से लेकर एम। तो ये देखो फर्स्ट वाला देखो P N upon P M, ये देखो, ये भी देखो इक्विवेलेंट तीन पॉइंट्स इधर है और इधर भी तीन पॉइंट्स हैं। तो इस पॉइंट को इस पॉइंट से डिवाइड करेंगे तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या हो जाएगी, वन। आ रहा है समझ में? ये देखो यूनिटी। अगर आप इसको ऐसे समझो, इस पॉइंट को वन समझो, इसको भी वन समझो, सपोज इसको भी वन और इसको भी वन, तो कितने पॉइंट्स हो गए, वन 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 वन, चार पॉइंट्स हुए। तो P से लेकर N तक टू पॉइंट्स हुए, P से लेकर M तक टू पॉइंट्स, तो टू बाय टू किया तो क्या आएगा, वन। आ रहा है समझ में?
Yes ma'am.
Next देखो, ये तो पॉइंट पी की बात थी, ये वाला पॉइंट पी। सेकंड में देखो क्या लिख रहा है, एट पॉइंट ए। अगर अपन ए पे आते हैं, ए, तो जो ये वाला मेथड है पॉइंट पे, इसका फॉर्मूला कैसे बनता है, लोअर अपॉन अपर। तो ए पॉइंट पे लिया है तो A N upon A M हो जाएगा। तो देखो ये ए एन हुआ, ये हुआ ए एम। अब देखो ए से लेकर एन तक लोअर में कितने पॉइंट्स आएँगे, वन टू थ्री, और यहाँ पे कितना आएगा, सिर्फ एक, तो थ्री अपॉन वन। तो थ्री अपॉन वन किया तो वन से ज्यादा हुआ, यानी ग्रेटर देन यूनिटी। ये देखो ये लिखा है ग्रेटर देन यूनिटी। ये देखो ये ए पॉइंट पे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या है, वन से ज्यादा। सेम थर्ड पे देखो पॉइंट बी, अगर यहाँ पे आते हैं बी वाले पॉइंट पे, तो लोअर सेगमेंट ये है, अपर सेगमेंट ये, तो B N upon B M, ये देखो B N upon B M, तो बी एन में कितने पॉइंट्स हो गए, वन, बी एम में कितने हो गए, थ्री, तो वन अपॉन थ्री क्या हो जाएगा, लेस देन यूनिटी। आ रहा है समझ में?
Yes ma'am.
Same वही नॉन लीनियर में, या आप लोग नॉन लीनियर तक मत जाना, आप सिर्फ पॉइंट तक जाना। फिर देखो आर्क इलास्टिसिटी दिया है, आर्क इलास्टिसिटी में क्या देता है, एवरेज निकाला जाता है। ये लेफ्टविच ने डेफिनेशन दी थी, when elasticity is computed between two different points on a demand curve. इसका डायग्राम देखो, ये देखो, ये आर्क इलास्टिसिटी। प्राइस देखो, ये पहले P2 थी, प्राइस कम थी तो डिमांड देखो यहाँ तक जा रही थी, फिर प्राइस थोड़ी सी बढ़ी तो डिमांड कम, थोड़ी सी Q2 से Q1 हो गई, फिर डिमांड प्राइस देखो ऊपर तक गई तो डिमांड Q1 से भी Q पे आ गई। तो डिमांड क्या होते जा रही है, कम होते जा रही है। पहले देखो ओ पी, ध्यान देना, O से लेकर P2 तक, O से लेकर P2 तक था तो डिमांड थी कितनी, ओ क्यू टू। फिर जैसे ही प्राइस बढ़ी, ये देखो ये इस तरफ बढ़ रही है प्राइस ऊपर की तरफ, P2 से हो गई P1, तो डिमांड देखो Q2 से Q1 हो गई। फिर, फिर प्राइस और बढ़ी तो ये क्या हो गई Q1। तो ये जो ये आर्क बन रहा है ना, इसकी वजह से देखो पहले डिमांड यहाँ पे थी, फिर इधर पे आई, फिर ये इधर पे आया, तो इसकी वजह से जो डायग्राम है वो सीधा डिमांड कर्व स्ट्रेट जाने की वजह से ये घूम गया, ये देखो ये आर्क बन गया ये, इसलिए इसको बोलते हैं आर्क इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। किसी को पूछना है तो पूछो।
कहीं डाउट है किसी को?
No ma'am.
सबको क्लियर है? बताओ, सबको क्लियर है?
Yes ma'am.
कोई डाउट है तो पूछो आप जल्दी से। किसी भी टॉपिक में, किसी भी पॉइंट पे डाउट है तो पूछो।